Hi everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे DailyDOSE में geography से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement are correct. First statement है यहाँ पर Assam shares a border with Bangladesh and Bhutan. Second, West Bengal shares a border with Bhutan and Nepal. Third statement है Meghalaya shares a border with Bangladesh and Myanmar. तीनों स्टेटमेंट को ध्यान से देखिए, वीडियो को पॉज कीजिए, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए एंड पहले इस क्वेश्चन का खुद से सही आंसर मार्क कीजिए। उसके बाद हम इस क्वेश्चन को काफ़ी अच्छे से डिटेल में समझेंगे। चलिए, होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है यहाँ पर आपकी फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगी। बोले तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है जी, क्योंकि मेघालय शेयर करता है बांग्लादेश के साथ, ना कि म्यांमार के साथ। तो यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट गलत है। एक बार हम मैप के थ्रू देख लेते हैं, फिर हम अच्छे से समझेंगे कौन कौन से बॉर्डर टच करते हैं इंडिया के साथ और उनके साथ कौन से हमारे एग्जैक्टली स्टेट टच करते हैं। जैसे अफगानिस्तान के साथ टच करता है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है, और आपको पता ही है ये एरिया भी हमारा ही है, ठीक है जी। उसके बाद बांग्लादेश के साथ देख लेते हैं कौन कौन से स्टेट टच करते हैं। वेस्ट बंगाल, और यहाँ पर मैं यहाँ लिख देता हूँ आपको एग्जैक्टली वेस्ट बंगाल, मिजोरम, ठीक है जी, और साथ साथ मेघालय। यहाँ मैप में आप एक बार देखते रहिए, ठीक है जी, और साथ साथ त्रिपुरा एंड असम, तो पांच स्टेट टच करते हैं। उसके बाद अगर हम भूटान के साथ देखें तो अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर आपको एग्जैक्टली भूटान देखने को मिलेगा। देखिए अरुणाचल प्रदेश के साथ टच कर रहा है, असम के साथ टच कर रहा है, ठीक है जी, और साथ साथ सिक्किम के साथ टच कर रहा है और वेस्ट बंगाल के साथ टच कर रहा है, ठीक है। तो ये एरिया टच करते हैं भूटान के साथ, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें चाइना के साथ, तो चाइना के साथ टच करते हैं जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम एंड अरुणाचल प्रदेश, ठीक है जी। और आपको पता ही है अरुणाचल प्रदेश को लेकर वाद विवाद चलता रहता है चाइना और इंडिया के बीच में, ठीक है जी। म्यांमार के साथ कौन कौन से हमारे स्टेट टच करते हैं, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है जी, यहाँ पर एग्जैक्टली आपको म्यांमार देखने को मिलेगा। देखिए मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, ये चारों स्टेट टच करते हैं म्यांमार के साथ। उसके बाद नेपाल के साथ सिक्किम, नेपाल आपको एग्जैक्टली देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है जी। नेपाल के साथ उत्तराखंड, सिक्किम और साथ साथ वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार। और पाकिस्तान के साथ कौन कौन से हमारे स्टेट टच करते हैं, जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, गुजरात एंड राजस्थान। उसके बाद देखिए दो स्टेट ऐसे हैं, मतलब दो कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनके साथ हमारे पानी वाले बॉर्डर टच करते हैं, श्रीलंका एंड मालदीव्स। श्रीलंका के साथ यहाँ पर एग्जैक्टली जो हमारा पानी वाला बाउंड्री टच करती है, इसको हम क्या बोलते हैं, पाल्क स्ट्रेट।
या फिर गल्फ ऑफ मैनर भी बोल सकते हो, बात एक ही है, ठीक है जी। और यहाँ पर एग्जैक्टली आपको मालदीव एग्जैक्टली यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो लक्षद्वीप के आइलैंड्स बेसिकली अलग करते हैं मालदीव और इंडिया को, ठीक है जी। तो ये इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, मैंने आपको स्टेट बता दी, तो ये स्टेट आपको पता होने चाहिए। इंडिया के मैप को अच्छे से देख लोगे तब भी आपका काम चल जाएगा, तब भी आपको यहाँ पर याद रहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Match list one and list second. List one में क्या दे रखे हैं स्टेट्स, और लिस्ट सेकंड में क्या दे रखे हैं हाईएस्ट पीक, ठीक है जी। अब बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, यहाँ पर अगर हम समझें फर्स्ट पे है केरला, केरला की हाईएस्ट पीक क्या है इनमें से, पहले एक बार हम स्टेट देख लेते हैं। सेकंड है नागालैंड, थर्ड है उत्तराखंड, फोर्थ है तमिलनाडु। और यहाँ पर जो हाईएस्ट पीक हमें गिवन है डोडा बेटा, नंदा देवी, अनाईमुड़ी एंड सारामती। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, पहले इस क्वेश्चन का सही आंसर खुद से मार्क कीजिए, फिर हम डिटेल में इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है यहाँ पर सी। देखिए केरला की जो हाईएस्ट पीक है वो है अनाईमुड़ी, ठीक है जी। और उसके बाद नागालैंड की है सारामती, है ना। और यहाँ पर उत्तराखंड की जो हमारी हाईएस्ट पीक है नंदा देवी, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। और तमिलनाडु की जो हाईएस्ट पीक है वो है डोडा बेटा। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले एक बार हम क्विज देख लेते हैं। Which of the following is matched incorrectly. यहाँ पर लेक गिवन है आपको और यहाँ है कॉन्टिनेंट, ठीक है जी। लेक हुरोन क्या नॉर्थ अमेरिका में है, लेक चाद ये क्या अफ्रीका में है, लेक आयर क्या ये नॉर्थ अमेरिका का पार्ट है, और लेक एरी क्या ये ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है। तो आपने इसमें से देखना है कि कौन से इनकरेक्टली मैच्ड हैं और इसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर ऑप्शंस मार्क करने हैं। ये हम क्वेश्चन को लास्ट में समझेंगे जब हम फाइव क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे। अभी के लिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इसका आंसर आप मुझे अभी कमेंट सेक्शन में दीजिए, ठीक है जी। चलिए थर्ड क्वेश्चन है आज का हमारा, which of the following is matched incorrectly. Thirty eight parallel line USA and Canada के बीच में है, forty nine parallel line North Korea and South Korea के बीच में है, third Durand line India and Afghanistan के बीच में है, and fourth Radcliffe line India and Pakistan के बीच में है। आपको यहाँ पर बताना है इन चारों स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्टली मैच कर रही है, ठीक है जी। बहुत ईजी क्वेश्चन है, वीडियो को पॉज कीजिए, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए। इससे अल्टीमेटली आपको आइडिया लग जाएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस ठीक होंगे, ठीक है जी। तो चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है यहाँ पर आपकी थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट सही है, तो हमने यहाँ पर इनकरेक्टली देखना है, तो फर्स्ट और सेकंड बोले तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए थर्टी एट पैरेलल लाइन है North Korea and South Korea के बीच में और फोर्टी नाइन पैरेलल लाइन है यूएसए एंड कनाडा के बीच में। तो यहाँ पर आपको करेक्शन इस तरह से कर लेनी है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। Consider the following rivers, Nubra, लोहित, सुबनसिरी। ठीक है जी, आपको बताना है इनमें से कौन सी रिवर अरुणाचल प्रदेश में फ्लो करती है। बहुत ही इजी क्वेश्चन, अगेन वीडियो को पॉज कीजिए, फाइव सेकंड का टाइमर ऑन कीजिए एंड देन इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कीजिए। वैसे तो ये क्वेश्चन के लिए दो सेकंड ही बहुत हैं। चलिए होपफुली अभी तक आपने इसका सही आंसर मार्क किया होगा। इसका सही आंसर है यहाँ पर आपका B, second and third. Lohit भी अरुणाचल प्रदेश में फ्लो करती है एंड सुबनसिरी भी। नुब्रा का जो ओरिजिन पॉइंट है वो है सियाचिन ग्लेशियर और ये दोनों ट्रिब्यूटरीज हैं ब्रह्मपुत्रा की। ब्रह्मपुत्रा का ओरिजिन कहाँ से होता है? तिब्बत, और तिब्बत में कहाँ से? चिमांग यांगडुंग ग्लेशियर, या फिर आप ऐसे इसको कैलाश मानसरोवर भी याद रख सकते हैं। और तिब्बत में जब इसका ओरिजिन होता है ब्रह्मपुत्रा का तो इसको हम क्या कहते हैं? तोसांग पू। ठीक है जी, तोसांग पू जब हमारे इंडिया में एंटर करती है एग्जैक्टली अरुणाचल प्रदेश में, और अरुणाचल प्रदेश में कहाँ से एंटर करती है? सियांग और दियांग डिस्ट्रिक्ट से। ठीक है जी, उसके बाद ये अपनी दो ट्रिब्यूटरी से मिलती है, दिबांग एंड लोहित से। उसके बाद जाकर इसका नाम होता है ब्रह्मपुत्रा। फिर असम में जाकर ये एक रिवर आइलैंड बनाती है जिसका नाम है माजूली रिवर आइलैंड। और देन ये चली जाती है बांग्लादेश। बांग्लादेश में इसका नाम हो जाता है जमुना, और जमुना और पद्मा मिलकर क्या बनाती हैं? मेघना। और सुंदरबन डेल्टा भी आप यहाँ पर ऐसे याद रख सकते हो। पद्मा और जमुना मिलकर क्या बनाती हैं? सुंदरबन डेल्टा। उसके बाद इसका जो डेस्टिनेशन पॉइंट है ब्रह्मपुत्रा का वो क्या है? बे ऑफ बंगाल। ठीक है जी, चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, फिर हम एक बार क्विज देखेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है which of the following pair is not correctly matched. यहाँ पर डेजर्ट गिवन है और यहाँ पर गिवन है कंट्रीज। सोनोरन क्या ये यूएसए में है? टकलामकन क्या ये चाइना में है? काराकुम क्या ये तुर्कमेनिस्तान में है? और गिब्सन क्या ये ब्राज़ील में? इन इनमें से आपको देखना है कौन सा करेक्टली मैच्ड है, सॉरी नॉट करेक्टली मैच्ड है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन। यहाँ पर आपका ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, और यहाँ डी जो गिब्सन डेजर्ट है ये आपको देखने को मिलेगा वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में। चलिए एक बार हम क्विज देखेंगे अब। देखिए यहाँ पर हमें देखना था कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है। ठीक है जी, अब इनकरेक्टली मैच्ड में हमारा जो थर्ड और फोर्थ है ये इनकरेक्टली मैच्ड है। लेक आयर ये एग्जैक्टली हमें देखने को मिलता है ऑस्ट्रेलिया में, और लेक एरी ये हमें देखने को मिलता है नॉर्थ अमेरिका में। इसको आप इस तरह से क्रॉस मार्क कर सकते हो। बाकी यहाँ पर फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट सही है। होपफुली आपके फाइव आउट ऑफ फाइव क्वेश्चन ठीक हुए होंगे। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कितने क्वेश्चंस आपके ठीक हैं। अगर इनकेस आपका कोई डाउट है प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम आपके डाउट्स या तो कमेंट सेक्शन में लेंगे, नहीं तो जब भी हम नेक्स्ट ज्योग्राफी का सेशन डिस्कस करेंगे डेली डोज में, वहाँ पर मैं आपके डाउट ले लूँगा। चलिए अपना ध्यान रखिए, थैंक यू सो मच।